जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप लोग का आज के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए top thirty GK question answer लेकर आए हैं UP Police Constable exam से जुड़ा हुआ। यानी कि आज के इस वीडियो में आपको जितने भी क्वेश्चन बताए जाएंगे इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं जितने भी क्वेश्चन लेकर के आया हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप अगर कांस्टेबल एग्जाम का फॉर्म भरे हैं और एग्जाम देने आप जाएंगे तो आपको इस वीडियो को देखना बहुत ही ज़रूरी है। मैक्सिमम क्वेश्चंस आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि मैंने जिस भी क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही थे। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करेंगे। जितने भी क्वेश्चन है आप लोग ध्यान से देखना और कितने क्वेश्चन का आंसर आप पहले से जानते थे comment करके वीडियो के लास्ट में आपको बताना भी है। और वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए एक टेस्ट है जिसका सही सही आंसर आपको देना होगा, तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो में आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो क्या है दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक चिन्ह? अगर सही सही आंसर आप जानते हैं तो comment में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक चिन्ह हो जाएगा ऑप्शन सी मछली। मछली इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक चिन्ह है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कितने पुलिस जिले हैं? तो दोस्तों कितने पुलिस जिले हैं उत्तर प्रदेश में? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पचहत्तर। पचहत्तर है उत्तर प्रदेश में पुलिस जिले। ऑप्शन, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पुलिस में सबसे ऊंचा पद कौन सा है? तो कौन सा पद है दोस्तों पुलिस में सबसे ऊंचा पद? क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा डीजीपी। डीजीपी पुलिस में सबसे ऊंचा पद है। बाकी के ऑप्शन आपका यहाँ पर गलत होगा क्योंकि पुलिस के सबसे ऊंचा पद ऑप्शन ए डीजीपी होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना कब हुई? तो कब हुई थी दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस की स्थापना? सही जवाब हो जाए सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अठारह सौ तिरसठ में। ऑप्शन बी अठारह सौ तिरसठ इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पुलिस का रंग कैसा होता है? तो कैसा होता है पुलिस का रंग? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लाल और नीला। लाल और नीला इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पुलिस में सबसे छोटी पोस्ट कौन सा है? तो दोस्तों पुलिस में जितने भी पोस्ट होते हैं उनमें से सबसे छोटा पोस्ट कौन सा पोस्ट होता है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कांस्टेबल। कांस्टेबल पद जो कि अभी फिलहाल में एग्जाम होने वाली है, तो वही पद सबसे छोटा पद होता है, ऑप्शन सी कांस्टेबल इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। दोस्तों आप लोग नोट करते जाइएगा क्वेश्चंस को और बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। और कितने क्वेश्चन का सही सही आंसर आप पहले से जानते थे ये भी आप लोग बताना लास्ट में वीडियो के। तो आपका क्वेश्चन नंबर सेवन हो जाएगा, कांस्टेबल के वर्दी में कितने स्टार होते हैं? तो दोस्तों जो कांस्टेबल की वर्दी होती है उसमें कितने स्टार होते हैं? इसका सही जवाब हो जाएगा option B zero. Zero star होते हैं, एक भी स्टार नहीं होते हैं कांस्टेबल के वर्दी में।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पुलिस का नारा क्या है? तो दोस्तों जो उत्तर प्रदेश पुलिस है उसका नारा क्या है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा, यानी कि सुरक्षा आपकी संकल्प हमारा उत्तर प्रदेश पुलिस का नारा है। याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन है, पुलिस विभाग में कितने पद होते हैं? तो दोस्तों जो पुलिस विभाग है उसमें कितने पद होते हैं? तो क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोलह। सोलह पद होते हैं पुलिस विभाग में। और ये बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तो आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे से याद रखना, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको मैक्सिमम चांसेस हैं कि आएंगे ही आएंगे, तो इसको अच्छे से याद कर लेना। पुलिस विभाग में कितने पद होते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए सोलह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कितने थाने हैं? तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि भारत में टोटल कितने थाने हैं इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो भारत में टोटल कितने थाने हैं, अगर आपको पहले से पता है तो comment में जरूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर आप पहले से जानते थे, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सोलह हज़ार छः सौ इकहत्तर, यानी कि ऑप्शन बी सोलह हज़ार छः सौ इकहत्तर थाने हैं भारत में टोटल। देखिएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे ज़्यादा पुलिस स्टेशन किस राज्य में है? तो कौन से राज्य में राज्य में है दोस्तों भारत में सबसे ज़्यादा पुलिस स्टेशन? इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पुलिस स्टेशन है भारत के अंदर। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने पुलिस स्टेशन है? ये भी question very very important question है, उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। उत्तर प्रदेश के पुलिस एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे उत्तर प्रदेश में कुल कितने पुलिस स्टेशन है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? अगर आप पहले से जानते हैं तो comment में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का सही आंसर हम पहले से जानते थे। तो उत्तर प्रदेश में कुल कितने पुलिस स्टेशन है? तो इसका सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पंद्रह सौ छब्बीस। पंद्रह सौ छब्बीस पुलिस स्टेशन है उत्तर प्रदेश में। आप लोग इस क्वेश्चन का सही सही आंसर याद रखना, हमेशा आपको याद रहना चाहिए ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा थाना कौन सा है? तो दोस्तों ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा थाना कौन सा थाना है? तो इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नारखी थाना फिरोजाबाद, यानी कि नारखी थाना फिरोजाबाद इस क्वेश्चन का सही सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जो केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी है वह कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भोपाल, भोपाल में है। ऑप्शन सी भोपाल इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? अब एक क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आपसे पूछे ही जाएंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ कब बनी? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ कब बनी थी? क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1920 में, यानी कि 1920 इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से, क्षेत्रफल की नहीं, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा जिला है? तो इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रयागराज। प्रयागराज जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। और यहाँ पर हम क्षेत्रफल की दृष्टि से भी बात करेंगे वीडियो में आगे। तो देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यही से रिलेटेड है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? जैसा कि हमने जनसंख्या के हिसाब से देखा प्रयागराज, बट क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा है? तो इसका सही सही आंसर हो जाएगा option A Lakhimpur Kheri. Lakhimpur Kheri sorry Lakhimpur Kheri इस क्वेश्चन का सही सही आंसर होगा, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। और अगला क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ रहा है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला सब सॉरी सबसे छोटा जिला कौन सा है? यहाँ पर राज्य लिखा हुआ है बट जिला होगा, यहाँ पर एक मिस्टेक हुआ है, जिला के जगह राज्य लिखा गया है बट जिला होगा। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा जिला है? तो इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महोबा। महोबा जो कि जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला है। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? सॉरी फिर से यहाँ पर मिस्टेक हुआ है, राज्य की जगह पर जिला होगा, यहाँ पर गलती से राज्य लिखा गया है, तो आप लोग समझ जाइएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो अभी हमने जनसंख्या के हिसाब से देखा था, बट यहाँ पर आपको क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ रहा है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो जिला है वह जिला है ऑप्शन बी हापुड़। हापुड़ इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जो कि सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे गरीब जिला कौन सा है? दोस्तों यहाँ पर भी एक मिस्टेक हुआ है, राज्य लिखा हुआ है बट जिला होगा, आप लोग समझ जाइएगा। उत्तर प्रदेश का सबसे गरीब जिला कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बहराइच। बहराइच उत्तर प्रदेश का सबसे गरीब जिला है, इस क्वेश्चन का सही सही आंसर होगा। अगर आपसे पूछा जाए सबसे अमीर जिला कौन सा है तो वीडियो में आगे हम ये भी जानेंगे। तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो वही क्वेश्चन है जो मैंने अभी अभी आपको बोला, उत्तर प्रदेश का सबसे अमीर जिला कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर भी एक मिस्टेक है कि यहाँ पर राज्य लिखा हुआ है बट आप इसे जिला समझ लेना। उत्तर प्रदेश का सबसे अमीर जिला कौन सा जिला है? क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गाजियाबाद। गाजियाबाद उत्तर प्रदेश का सबसे अमीर जिला है, ऑप्शन सी गाजियाबाद इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना कहाँ है? तो कहाँ पर है दोस्तों उत्तर प्रदेश में तेल शोधक कारखाना? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मथुरा। मथुरा में ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो उत्तर प्रदेश को पूर्व में यानी कि पहले पहले इसका कौन सा नाम था? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A United Province. United Province इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का वर्तमान नाम कब पड़ा? तो दोस्तों वर्तमान जो नाम है उत्तर प्रदेश, यह नाम कब पड़ा था? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 12 जनवरी 1950 को, यानी कि 12 जनवरी 1950 इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकलता है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर हीरा निकलता है वह किस जिले से निकलता है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बांदा, बांदा जिला से निकलता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली मिट्टी में से सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी मिट्टी है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लाल व काली मिश्रित, लाल व काली मिश्रित इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो लंबी नहर है सबसे, वह कौन सी नहर है? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शारदा नहर, शारदा नहर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तेल शोधक कारखाना उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो दोस्तों जो तेल शोधक कारखाना है उत्तर प्रदेश में वह कौन से नगर में स्थित है? क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मथुरा, मथुरा में स्थित है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। तो कौन सा लोकगीत है उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत? क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कव्वाली, कव्वाली इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की वर्तमान राजधानी कौन सा नगर है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो वर्तमान राजधानी है वह कौन सा नगर है? क्वेश्चन का सही आंसर आपको हमें comment करना है। ऑप्शन आपके यहाँ पर शो कर रहे हैं, इन ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा? इसका सही सही आंसर आपको comment करके बताना है कि इसका सही सही आंसर क्या होगा। तो comment सेक्शन में आप लोग जा करके लिख देना सही सही आंसर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो में।